सिर्फ तीन ही ग्रंथ जिंदगी में पढ़ने लायक हैं। अगर आप जिंदगी में सफलता चाहते हैं, शांति चाहते हैं, खुशी उमंग चाहते हैं, तो सिर्फ तीन ग्रंथों के अलावा कोई भी ग्रंथ पढ़ने की भूल कतई ना करें। वो तीन ग्रंथ कौन से हैं, जानने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। मैं सारथी राज आज के इस वीडियो में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। पहला ग्रंथ है श्रीमद् भागवत गीता। सिर्फ गीता को पढ़ने से ही जिंदगी की तमाम समस्याएं हल हो जाती हैं। भागवत गीता में हजारों ऐसे सूत्र हैं जिनसे जिंदगी को आसान बनाया जा सकता है और दिन प्रतिदिन की समस्याओं का स्थायी समाधान श्रीमद् भागवत गीता में है। डे टू डे लाइफ की जितनी भी समस्याएं हैं, समस्या चाहे पति पत्नी की हो, चाहे बिजनेस से रिलेटेड हो, चाहे आपकी नौकरी से संबंधित हो, पढ़ाई से संबंधित हो, तमाम समस्याओं का समाधान श्रीमद् भागवत गीता में है। और दूसरा ग्रंथ है लाओत्से का ताओ ते चिंग। ये ग्रंथ ऐसा है जो ईगो को हटाना सिखाता है कि जिंदगी में ईगो रहित कैसे जीना है, जिंदगी में शून्य बनकर कैसे जीना है, जिंदगी को ऐसे जीना है जैसे कि मैं हुई नहीं। कर्तापन छोड़ने का बेहतरीन ग्रंथ लाओत्से का ताओ ते चिंग। और तीसरा ग्रंथ अष्टावक्र गीता। अष्टावक्र गीता महागीता है। इसमें वो ज्ञान है जो अध्यात्म का उच्चतम ज्ञान है। उच्चतम ज्ञान के लिए जिसको लाओत्से का ताओ ते चिंग और भागवत गीता समझ में आ गई है, उसको अष्टावक्र गीता समझ में आएगी। बाकियों के बस की बात है नहीं, क्योंकि अष्टावक्र गीता में वो महान ज्ञान है जिसको प्राप्त करने के लिए चेतना या जागी हुई चेतना का होना अति आवश्यक है। यूं कह सकते हैं कि अष्टावक्र गीता ज्ञानियों के लिए ज्ञान है। इसके अलावा ना आपको किसी पुराण को पढ़ने की ज़रूरत है, ना किसी अन्य धार्मिक पुस्तक को या क्रिया कांड को करने की ज़रूरत है। अगर आप बाकी पुस्तकें पढ़ेंगे तो आप और ज़्यादा बीमार हो जाएंगे, परेशान हो जाएंगे, क्योंकि उसमें तो डर ही दिखाया गया है। मैंने बहुत सारे पुराण पढ़े हैं, ऐसा नहीं है कि मैंने किसी शौक के कारण पढ़े हैं, वो इसलिए पढ़े हैं कि उनमें क्या कचरा भरा हुआ है, कितना डराया गया है, कितना लालच दिया गया है, उसके लिए पढ़े हैं। तो इसलिए आपको नहीं पढ़ना है, क्योंकि आप उसमें से डर को पकड़ लेंगे या लालच को पकड़ लेंगे, फिर आप कभी भी मोह माया से, बंधनों से छुट ही नहीं पाएंगे। इसलिए बाकी ग्रंथों को लगा दें ताला और तीन ही ग्रंथों को समझ लें। अगर आप भागवत गीता को समझना चाहते हैं, भागवत गीता कोर्स में शामिल होना चाहते हैं, तो आप मुझसे कभी भी संपर्क कर सकते हैं। मैं आपकी हर संभव सहायता करूंगा, ये मेरा वादा है।